नमस्कार, Hindi Sadhan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज से हम सभी सामाजिक अध्ययन के मॉक टेस्ट को करेंगे, जो हमारे आने वाले सी टेट परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस वीडियो में हमने तीस प्रश्नों को लिया है। आप देखेंगे कि आपका स्कोर कितना जा रहा है। तो चले हम शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन संयुक्त राज्य अमेरिका के नागरिक अधिकार आंदोलन उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ अड़सठ के विषय में सही कथन है? ऑप्शन सभी देखेंगे। पहला ऑप्शन है, यह संयुक्त राज्य अमेरिका में गरीबी खत्म करने के उद्देश्य से सुधार आंदोलन का एक मंच था। दूसरा ऑप्शन है, यह संयुक्त राज्य अमेरिका में बेरोजगारी खत्म करने के उद्देश्य से सुधार आंदोलन का एक मंच था। तीसरा ऑप्शन है, यह अफ्रीकी मूल के अमेरिकियों के खिलाफ नस्लीय भेदभाव को खत्म करने के उद्देश्य से सुधार आंदोलनों का एक मंच था। चौथा ऑप्शन है, यह संयुक्त राज्य अमेरिका के राजनीतिक संकट को खत्म करने के उद्देश्य से सुधार आंदोलनों का एक मंच था। ऑप्शन तीसरा सही है, यह अफ्रीकी मूल के नागरिकों के खिलाफ नस्लीय भेदभाव को खत्म करने के उद्देश्य से सुधार आंदोलनों का एक मंच था। अगला प्रश्न है, किस वंश ने सर्वप्रथम दिल्ली को राजधानी बनाया? ऑप्शन है अनंगपाल ने, दूसरा ऑप्शन है तोमर राजपूतों ने, तीसरा है चौहानों ने, चौथा है तुर्क शासकों ने। ऑप्शन दूसरा सही है, तोमर राजपूतों ने। अगला प्रश्न है, मेसोपोटामिया प्राचीन शहरों में से एक है जो अब निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? ऑप्शन है इराक, ईरान, अफगानिस्तान, भारत। पहला ऑप्शन सही है इराक। अगला प्रश्न है, पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? ऑप्शन है सत्रह सौ इक्यावन, सत्रह सौ इकसठ, सत्रह सौ इक्यासी, सत्रह सौ इक्यानवे। ऑप्शन ऑप्शन दूसरा सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई थी। अगला प्रश्न है, महिलाओं की स्थिति बहुत चुनौतीपूर्ण थी। कब चुनौतीपूर्ण थी? ऑप्शन को देखेंगे, उन्नीसवीं सदी में, इक्कीसवीं सदी में, बीसवीं सदी में, अठारहवीं सदी में। ऑप्शन पहला, महिलाओं की स्थिति उन्नीसवीं सदी में बहुत ही चुनौतीपूर्ण थी, तो यहाँ पे पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगर हम ग्रीनविच से पूर्व की ओर जाएं तो स्थानीय समय होगा। ऑप्शन देखेंगे, जीएमटी के पीछे, जीएमटी के आगे, एक जैसा ही, जीएमटी के चार घंटे पीछे।
ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, जीएमटी के आगे। इसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करना मैं चाहूँगी कि पृथ्वी अपनी धुरी पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, आप सभी ये जानते हैं। अतः पृथ्वी का पूर्वी भाग सूर्य के सामने पहले आ जाएगा। तो हम ग्रीनविच के पूर्व की ओर जाते हैं तो स्थानीय समय हमेशा जीएमटी के आगे हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश विश्व में सबसे अधिक पवन ऊर्जा का उत्पादन करता है? ऑप्शन है भारत, ब्रिटेन, रूस, संयुक्त राज्य अमेरिका। ऑप्शन चौथा हो जाएगा सही, संयुक्त राज्य अमेरिका ये विश्व में सबसे अधिक पवन ऊर्जा का उत्पादन करता है। अगला प्रश्न है, साधारण हलवाहों को तमिल क्षेत्र में निम्नलिखित में से किस रूप में जाना जाता है? ऑप्शन देखेंगे, वेल्लार, उजावर, कदेसियार, एदमाइस। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, उजावर। उजावर जो है ये तमिल क्षेत्र के साधारण हलवाहे को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी जिस गैसों की, जिन गैसों की एक परत से घिरी हुई है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन देखेंगे, ओजोन, नाइट्रोजन, वातावरण, आयु, वायुमंडल। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा कि पृथ्वी जिस गैसों की एक परत से घिरी है उसे हम वायुमंडल के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है, मिस्र की एक शहर रोसेटा में एक शिलालेख की खोज होती है। इस पर तीन अलग अलग भाषाओं का अंडाकार आकृति में उकेरी गई है जिसे कार्टूस कहा जाता है। शिलालेख में पाए गए मिस्र के अक्षर अक्षर एल और ए है। यहाँ ए किसके लिए प्रदर्शित किया गया है? ऑप्शन देखेंगे, एक शेर के लिए, एक पक्षी के लिए, एक सेब के लिए, एक राजा के लिए। तो इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, एक पक्षी के लिए। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी प्रक्रिया है जो मिश्रण से मिट्टी और पानी को अलग करती है? ऑप्शन देखेंगे, क्लोरीनीकरण, निष्पंदन, आसवन, अपकेंद्रण। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, निस्पंदन। अगला प्रश्न है, मातृपक्ष की ओर से मुगल वंशज थे। ऑप्शन पहला तुर्क, मंगोल, अफगानिस्तान, रोमन। चारों ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन बताएंगे। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, मंगोल।
यहाँ मंगोल दिया है, लेकिन मुगल हो जाएगा। मातृपक्ष की ओर से मुगल वंशज थे, ये थे मुगल मातृपक्ष से चंगेज खां के वंशज थे। चंगेज खां मंगलो, मंगोल साम्राज्य के संस्थापक तथा महान खान के रूप में जाने जाते हैं। चंगेज खां जो है वो मंगोल खान के, मंगोल साम्राज्य के संस्थापक माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित देशों में से कौन सा देश दुनिया में सबसे बड़ा धान उत्पादन करता है? ऑप्शन देखेंगे, भारत, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, चीन दुनिया में सबसे ज़्यादा धान उत्पादन का करता है। अगला प्रश्न है, भूविज्ञान ज़्यादातर डैश के अध्ययन से संबंधित है। ऑप्शन देखेंगे, चट्टानों, महासागरों, नदियों, पत्थर। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, भूविज्ञान ज़्यादातर चट्टानों के अध्ययन से संबंधित है। अगला प्रश्न है, दिल्ली ब्रिटिश भारत की राजधानी कब बनी? 1905, 1906, 1912, 1914। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, 1912। अगला प्रश्न है, किस देश की नीतियों को, किसी देश की नीतियों को कौन प्रशासित करता है? ऑप्शन है देश की सरकार, देश की सुप्रीम कोर्ट, देश के प्रधानमंत्री, देश के राष्ट्रपति। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, देश की सरकार। अगला प्रश्न है, ओजोन परत की कमी से क्या परिणाम हो सकता है? ऑप्शन देखेंगे, ऑक्सीजन के औसत सघनता कम हो जाएगी, पृथ्वी की सतह पर पराबैंगनी विकिरण की मात्रा में वृद्धि होगी, ध्रुवीय बर्फ पिघलने के कारण समुद्र का जल स्तर धीरे धीरे बढ़ जाएगा, पृथ्वी की सतह के तापमान धीरे धीरे वृद्धि होगी। ऑप्शन दूसरा सही है, पृथ्वी की सतह पर पराबैंगनी विकिरण की मात्रा में वृद्धि होगी। अगला प्रश्न है, राजतंत्रीय रूप से, रूप में सरकार, ऑप्शन देखेंगे कौन सा ऑप्शन सही है? एक ही परिवार द्वारा पीढ़ी दर पीढ़ी शासन करती है, आम जनता शासन राष्ट्र पर शासन करती है, राष्ट्रपति राष्ट्र पर शासन करती है, प्रधानमंत्री राष्ट्र पर शासन करती है। तो इसमें पहला ऑप्शन जो है वो सही होगा, एक ही परि, परिवार द्वारा पीढ़ी दर पीढ़ी शासन करती है। इसको थोड़ा सा हम देखेंगे। उन्नीसवीं सदी तक राजशाही दुनिया में शासन व्यवस्था का सबसे प्रचलित रूप था कि सरकार के शासन एक ही परिवार के एक ही पीढ़ी से दूसरे व्यक्ति को देने का नियम था।
अगला प्रश्न है, भारतीय संसद डैश से बना होता है। ऑप्शन देखेंगे, लोकसभा और राज्यसभा, लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा, लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा और विधान परिषद, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस अवधि में मौर्य साम्राज्य की स्थापना हुई थी? ऑप्शन देखेंगे, पहला ऑप्शन है तीन हजार साल पहले, दूसरा ऑप्शन है सत्ताईस सौ साल पहले, तीसरा ऑप्शन है तेईस सौ साल पहले, चौथा ऑप्शन है अठारह सौ साल पहले। तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, तेईस सौ साल पहले। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति में अपने विवेक का उपयोग कर सकते हैं जब, ऑप्शन को देखेंगे, किसी भी राजनीतिक गठबंधन दल को लोकसभा में द्वा, के द्वारा मनमत न मिले। अगला ऑप्शन है जो राजनीतिक दलों के सदस्यों की संख्या लोकसभा में समान हो। अगला ऑप्शन है किसी राजनीतिक दल को राज्यसभा में बहुमत न मिले। अगला ऑप्शन है जो राजनीतिक दलों के सदस्यों की संख्या राज्यसभा में समान हो। इसका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, किसी भी राजनीतिक गठबंधन दल को लोकसभा में द्वारा बहुमत न मिले। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी कक्षाओं में सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर घूमते हैं? ऑप्शन है गलक्राट्रेसिक कक्षा में, दीर्घवृत्ताकार कक्षा में, भूकेंद्रित कक्षा में, चंद्रमा के कक्षा में। ऑप्शन दूसरा सही है, दीर्घवृत्ताकार कक्षा में। अगला प्रश्न है, औरंगजेब की मृत्यु किस साल में हुई थी? ऑप्शन देखेंगे, सत्रह सौ, सत्रह सौ दो, सत्रह सौ पाँच, सत्रह सौ सात। तो औरंगजेब की मृत्यु जो हुई थी सत्रह सौ सात में हुई थी। अगला प्रश्न है, ग्लोब है। ऑप्शन देखेंगे, पृथ्वी का एक अर्धगोलाकार मंडल, पृथ्वी का एक गोलाकार मॉडल, पृथ्वी का एक वृत्ताकार मॉडल, पृथ्वी का एक दो आयामी मॉडल। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, पृथ्वी का एक गोलाकार मॉडल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन पृथ्वी पर दिन और रात का कारण बनता है? ऑप्शन देखेंगे, पृथ्वी की घूर्णन गति, पृथ्वी की अक्षीय गति, पृथ्वी की घूर्णन गति और अक्षीय गति, एक अंडाकार पथ में पृथ्वी की घूर्णन गति। ऑप्शन इसका पहला सही हो, दूसरा सही हो जाएगा, पृथ्वी की अक्षीय गति। अगला प्रश्न है, बस्तियों का सबसे बड़ा जत्था निम्न में से किस घाटी पर पाया गया है? ऑप्शन देखेंगे, सरस्वती, सिंधु, गंगा, यमुना।
ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, सरस्वती। अगला प्रश्न है, कोई विधेयक संसद का अधिनियम नहीं बन सकता जब तक कि उसे, ऑप्शन देखेंगे, लोकसभा द्वारा पारित ना कर दिया जाए, लोकसभा द्वारा पारित ना कर दिया जाए, राज्यसभा द्वारा पारित ना कर दिया जाए। तीसरा ऑप्शन है संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित ना कर दिया जाए। चौथा ऑप्शन है राष्ट्रपति की सहमति से पारित ना हो जाए। इसका चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा, राष्ट्रपति की सहमति से पारित ना हो जाए। अगला प्रश्न है, निम्न में से रोमन साम्राज्य में क्या काले सोने के रूप में जाना जाता था? ऑप्शन है सोना, मसाला, कीमती पत्थर, काली मिर्च। चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा, काली मिर्च। रोमन साम्राज्य में काली मिर्च सोने के रूप में जाना जाता था। अगला प्रश्न है, कुतुब मीनार का निर्माण किसने शुरू किया था? ऑप्शन है इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन ऐबक, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद शाह तुगलक। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक। अगला प्रश्न है, सर्वदेशीय लोकतंत्र का मुख्य तर्क क्या है? ऑप्शन देखेंगे, केवल उन राज्यों को जो अपने देश से बाहर यात्रा पर रहते हैं उन्हें वोट करने की अनुमति दी जानी चाहिए। दूसरा ऑप्शन है, सभी राष्ट्र राज्यों को एक ही वैश्विक सरकार द्वारा प्रतिस्थापित किया जाना चाहिए। तीसरा ऑप्शन है, वैश्वीकरण के बावजूद भी राष्ट्र राज्य हमेशा महत्वपूर्ण है। चौथा ऑप्शन है, समकालीन विश्व में यह जरूरी है कि वैश्विक ताकतों को लोकतांत्रिक नियंत्रण में लाया जाए। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, समकालीन विश्व में यह जरूरत है कि वैश्विक ताकतों को लोकतांत्रिक नियंत्रण में लाया जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आज से हम सभी सी टेट के सामाजिक अध्ययन का जो मॉक टेस्ट है इसको हम सभी करेंगे। तो आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।